हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका All About Life में। इस वीडियो में हम आपको बालों में conditioner इस्तेमाल करने का सही तरीका बताएंगे, जिससे conditioner का पूरा फ़ायदा बालों को मिल सके। conditioner लगाने से पहले बालों में shampoo करना है। shampoo को सिर्फ बालों के जड़ों में लगाना चाहिए। shampoo को एक मिनट तक बालों पर अच्छे से मसाज करने के बाद पानी से धो लें। फिर बालों को इस तरह से हल्के हाथ से निचोड़कर सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल दें। ऐसा करने से conditioner बालों से बहेगा नहीं। फिर conditioner का सही अमाउंट हाथ पर निकाल लें। अगर बाल लंबे हैं तो एक चम्मच conditioner लें और छोटे बालों के लिए आधा चम्मच। conditioner को जेंटली इस तरह से हाथों पर मिला लें। conditioner को अपने हेयर लेंथ से टिप तक लगाएं। स्कैल्प यानी कि बालों के जड़ों में बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए। बालों को अपने उंगलियों के मदद से कंघी करते हुए conditioner अच्छे से लगा लें। आप चाहें तो मोटे दांत वाली कंघी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा करने से conditioner बालों में इवेनली स्प्रेड हो जाएगा। conditioner का इस्तेमाल हमेशा हल्के हाथ से करना है। बालों को ज़्यादा रगड़े ना, प्रेशर ना दें, वरना हेयर फॉल होने लगेगा। बालों का एंड ज़्यादा रूखा होता है, वहाँ अच्छे से conditioner लगाएं। conditioner को दो से तीन मिनट तक बालों पर रहने दें, फिर उन्हें हल्के हाथ से ठंडे पानी से धो लें। बहुत ज़्यादा बालों को रगड़ कर नहीं धोना है। हेयर वॉश करने के बाद बालों को टॉवेल से रगड़ कर नहीं पोंछें, वरना आपके बाल फिर से ड्राई और फ्रीजी हो जाएंगे। ऐसे और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Take care, bye bye.